गर्मी के मौसम है और kulfi खाने का मन सबको है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ kulfi की रेसिपी। इसके Ingredients आपके घर में अवेलेबल है और आप इसे बहुत ही इजीली बना सकते हैं। तो चलिए इस kulfi की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। Kulfi बनाने के लिए पैन में सबसे पहले हम डाल देंगे एक ग्लास Milk. एक ग्लास Milk के साथ आपको मिलाना है एक कप चीनी। तो Milk में सबसे पहले हम उबाल आने देंगे। Milk में उबाल आते फिर इसमें हम डाल देंगे चीनी। तो एक ग्लास Milk के साथ आपको एक कप चीनी ऐड करनी है, वरना kulfi की जो मिठासपन है वो सही से नहीं आएगा। तो एक ग्लास Milk के साथ एक कप चीनी और एक कप आपको डालना है Milk Powder. Milk, चीनी और Milk Powder तीनों को अच्छे से मिलाना है और इस तरीके से चलाते रहनी है। फ्लेम को बिल्कुल लो और मीडियम के बीच में रखनी है, वरना जो Milk और Milk Powder है उसमें गुठलियाँ जम सकते हैं। इसके लिए फ्लेम को बिल्कुल मीडियम और लो के बीच में रखें। और जब इस तरीके से मिल जाएगा, आप देख सकते हैं Milk आधा हो चुकी है। इस पर हमें इसमें डालना है कॉर्नफ्लोर। तो इस तरीके से अच्छे से मिला ली है और Milk Powder Milk के साथ अच्छे से मिल गई है। तो यहाँ पे हम डाल देंगे बाउल में कॉर्नफ्लोर। यहाँ पे हमने बाउल में Milk ले ली है और उसमें हम डेढ़ टेबलस्पून जैसा कॉर्नफ्लोर डाल दी है और अच्छे से हम इसे मिला देंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो कॉर्नस्टार्च का यूज़ करें या तो कॉर्नफ्लोर का यूज़ करें। कॉर्नस्टार्च या तो कॉर्नफ्लोर आप यूज़ करेंगे तो kulfi जमने के लिए उसका हेल्प होगी। तो इसके लिए आपको कॉर्नस्टार्च या तो कॉर्नफ्लोर यूज़ करनी है। Milk के साथ यहाँ पे हमने अच्छे से मिला ली है। फिर इसमें हम पैन में डाल देंगे। जो Milk को हमने पहले से इसकी स्टफिंग बना रहे थे उसी Milk में इस कॉर्नफ्लोर को हमने डाल दी है और इस तरीके से हमें इसे चलाते रहनी है। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद एक बात को ध्यान रहे कि इसको चलाना बिल्कुल नहीं छोड़े, क्योंकि कॉर्नफ्लोर डालते ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है। तो ये देखिए, इसमें हम डाल देंगे वन टेबल स्पून vanilla essence. Kulfi का जो फ्लेवर होता है उसी फ्लेवर देने के लिए यहाँ पे वेनिला डालना ज़रूरी है। उसमें जो kulfi का फ्लेवर है वो बहुत बढ़िया आएगा। तो वेनिला डालते ही फिर इसे एक बार अच्छे से मिला देनी है और इसे हमें पूरी तरीके से ठंडी होने के लिए छोड़ देना है। इसकी क्वांटिटी आप देख सकते हैं, इससे ज़्यादा इसको गाढ़ा ना करें या इसके ज़्यादा आप इसे पतली भी ना करें। तो आप देख सकते हैं क्वांटिटी इसकी इस तरीके से बनना चाहिए और फिर इसे ठंडी होने के लिए पूरी तरीके से छोड़ देना है। अगर आपके पास वेनिला नहीं है तो भी आप इसे Milk, Milk Powder और कॉर्नफ्लोर डाल के इसे आप इसका स्टफिंग बना सकते हैं। और ये देखिए, ये पूरी तरीके से ठंडी होने के लिए इसे छोड़ना है।
ठंड हो चुकी है, बस इसमें अब हमें डालना है। तो यहाँ पे चाय पीने का जो मिलता है उसी में से हम kulfi बनाएंगे। इसमें क्या होगा, kulfi का जो शेप है वो कुछ इस तरीके से ज़्यादा बनते हैं, तो इसके लिए हमने चाय का ये जो कप मिलता है वो हमने ले ली है। फिर इसके ऊपर हम एलुमिनियम के पोयल से इसे सेट कर देंगे इस तरीके से, और फिर इसके अंदर अगर बर्फ़ ना जमे इसके लिए हम इस तरीके से इसे सेट कर देंगे और अच्छे से सेट भी होगा kulfi. तो इस तरीके से बंद कर देंगे एलुमिनियम की पोयल से और फिर हम इसे फ्रीज में रख देंगे। उसके पहले इस तरीके से हम इसे छेद करेंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे स्टिक। अगर आपके पास स्टिक नहीं है तो बस आप इसे ऐसे ही रख दें और फिर इसे तोड़ के आप चम्मच से भी खा सकते हैं। तो देखिए बस इस तरीके से आप फ्रीज में इसे रखनी है आठ से दस घंटा तक। आठ से दस घंटे के बाद फिर इसे हमें फ्रीज में से निकालनी है। तो आठ घंटे हो चुकी है और इसमें से हमको फ्रिज में से इसे निकाल ली है। बस हमारी kulfi बिल्कुल परफेक्टली तैयार है। मैं आपको दिखाती हूँ और ये देखिए बहुत ही बढ़िया kulfi जम के तैयार है। बस इसे आपको जल्दी से सर्व करनी है। तो बस इस तरीके से इसे तोड़ दें। अगर आप इसको तोड़ना नहीं चाहते हैं तो एक बाउल में ठंडा पानी लें और फिर पानी में बस इसे बीस से पच्चीस सेकेंड के लिए रख दें और फिर आप इसे हाथों में अच्छे से निकाल सकते हैं। ऐसे अगर आप स्टिक को लेके हल्का सा इस तरीके से आप खींचेंगे तो बाहर आ जाएगा। तो ये हमारी आज की kulfi की रेसिपी तैयार है। बहुत ही इजीली और घर की इंग्रेडिएंट से बहुत बढ़िया kulfi की रेसिपी आप बना सकते हैं। आप इस kulfi की रेसिपी को एक बार घर में ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा।